Hello guys, welcome back to YouTube channel. मैं आपका दोस्त और Channel Host Farhan. तो दोस्तों फाइनली गेमिंग न्यूज़ हैशटैग 31 आखिरकार आपके लिए आ गया है। और इस वीडियो के अंदर सबसे कमाल की बात यह है कि आपके जो फेवरेट गेम्स है ना, उन्हीं के ऑफिशियल न्यूज़ ज़्यादा करके आ चुके हैं। तो यार बहुत ज़्यादा बढ़िया बात है, इस वजह से आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा एंड तक एकदम ध्यान से देखते रहना। जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो अब भी के भी सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर दोस्तों आपके लिए मैं सारे के सारे एंड्रॉइड और पीसी गेमिंग के वीडियोस एकदम जल्दी लेकर के आ जाता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो गारंटी देता हूँ यार फायदे में जरूर से रहोगे। तो चलिए गाइस अब शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो कि है गेमिंग न्यूज़ 31। तो आप लोग वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। तो दोस्तों आज के गेमिंग न्यूज़ में सबसे पहले जो न्यूज़ निकल करके आ रही है वो आपका स्क्रीनशॉट मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे क्लियर आप लोग देख सकते हो कि ये बहुत ज़्यादा बड़ी न्यूज़ टेस्ट टू की तरफ से जो है वो निकल करके आ रही है। यहाँ पे सीधा सीधा बताया जा रहा है कि भाई GTA 6 के बाद में रॉकस्टार गेम्स बना सकता है बुली 2 को। और इसके देखो लीक्स भी निकल करके आए थे अभी कुछ जुलाई अगस्त के टाइम पे या फिर जून के टाइम पे, ठीक है, मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया भी था। और उसी के बाद में जो है वो GTA 4 remastered और GTA 4 का जो मोबाइल एडिशन है उसको कैंसिल करने की बात वहाँ पे निकली थी। तो अब वापस से यहाँ पे टेस्ट 2 ने एक तरीके से जो है ना यार बड़ा जो है यहाँ पे धमाका कर दिया वापस से कि यार अब बुली 2 के ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं रिलीज़ होने के। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर ऐसा होता है तो फिर तो यार GTA 4 के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे बुरी खबर है कि ना तो उसका रीमास्टर्ड आएगा ना फिर जो है मोबाइल आएगा, मोबाइल एडिशन, ठीक है। तो देखना वाली बात यहाँ पे ये रहेगी कि रॉकस्टार गेम्स GTA 6 को, को रिलीज़ करने के बाद में कौन सा गेम डेवलप करता है, ये यार बहुत ज़्यादा जो है ना अभी सस्पेंस इन लोगों ने बना दिया। खैर मैंने आपको बता दिया ऑफिशियल ये न्यूज़ थी, आज ही के दिन आई हुई है, काफ़ी बढ़िया एक तरीके से बड़ी न्यूज़ है, बढ़िया नहीं बड़ी न्यूज़ है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया। अब बात करेंगे दोस्तों दूसरे गेम्स के न्यूज़ की जिसका नाम है विचर 4। अब ये पीसी का गेम है और इसके जो डेवलपर्स है उनका नाम है CD Projekt, जिन्होंने साइबरपंक 2077 को बनाया था। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो एक इनका नया गेम निकल करके आ रहा है जिसका कोड नेम है पोलारिस, तो ये गेम आपको देखने के लिए मिलने वाला है दोस्तों 2025 के अंदर। ये ऑफिशियली डिक्लेयर हो चुका है क्योंकि गेम काफ़ी ज़्यादा डिले हो रहा है और ये गेम अभी फ़िलहाल के लिए डेवलपमेंट के अंदर ही चल रहा है और 2025 के अंदर ये रिलीज़ कर दिया जाने वाला है इसके डेवलपर्स की तरफ से, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों तीसरे गेम की जिसका नाम निकल कर क्या आ रहा है नीड फॉर स्पीड अनबाउंड। ये दोस्तों यार बहुत ज़बरदस्त गेम होने वाला है 2022 का, यार इससे बड़ा तो कोई गेम होने ही नहीं वाला है इस साल के अंदर। GTA Trilogy Mobile हो सकता था लेकिन वो तो डिले हो गया। अब यहाँ पे NFS ने बाजी मार ली है, वही 2022 का सबसे बड़ा बिगेस्ट पॉपुलर गेम बनने वाला है। और इसका दोस्तों ऑफिशियल ट्रेलर भी रिलीज हो चुका है, फाइनली आप लोगों ने देख भी लिया होगा। साथ ही साथ रिलीज डेट मैं आपको बता दूँ यहाँ पे कि 2 दिसंबर 2022 को ये कंफर्म रिलीज़ हो जाने वाला है पीसी कंसोल्स के लिए, ठीक है। और यहाँ पे इसी के साथ साथ बात करेंगे अपने फोर्थ गेम की भी, जिसका नाम है एन एफ एस 2022 मोबाइल एडिशन। तो ये जो गेम है दोस्तों टेंसेंट की तरफ से अभी चाइना के अंदर इसका बीटा टेस्टिंग जो है वो चल रही है। हालांकि अगर आपको खेलना है तो फिर यार आपको जो है वो चाइनीज़ वर्जन उसको डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल से, और वीपीएन वगैरह लगा करके आपको खेलना पड़ेगा। देखो उसके अंदर रिस्क बहुत ज़्यादा होता है डेटा वगैरह का, और काफ़ी सारे जो प्रोसेस आपको करना पड़ता है, प्लस लैंग्वेज की बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत होती है। तो मेरी अगर आप लोग मानोगे कि तो यार मत ही करो और इंग्लिश वर्जन आने तक का वेट कर लो। अब आप मेरे से पूछेंगे यार इंग्लिश वर्जन कब आएगा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं 2023 में आएगा, इस साल आने वाला नहीं है। और अगर आया भी तो वो दूसरे कंट्रीज़ के लिए आएगा, इंडिया के लिए वो नहीं आएगा, क्योंकि वो टेंसेंट गेम्स ने बनाया हुआ है और यहाँ पे टेंसेंट गेम्स के एक भी गेम अलाउड नहीं है, क्योंकि वो चाइना की कंपनी है, ठीक है। तो जब इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स इसको परचेस करेगा चाइना से या टेंसेंट गेम से, तो ही दोस्तों वो इंडिया में प्ले स्टोर में आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी तो वीपीएन के थ्रू ही आपको काम यहाँ पे चलाना पड़ेगा। और गेम 2022 के एंड में बहुत ज़्यादा कम चांसेस है, लेकिन 2023 में आपको खेलने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों अपने फिफ्थ न्यूज़ की, जो कि निकल करके आ रही है गूगल स्टैडिया की। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखो क्लाउड गेमिंग एक ज़माने के अंदर बहुत ज़्यादा फेमस हुआ करता था और कई सारे जो है हम लोग इमुलेटर्स के मदद से गेम्स को खेला भी करते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है ना, धीरे धीरे ट्रेंड जो है क्लाउड गेमिंग का भी ख़त्म सा होता जा रहा है। जो भी इमुलेटर्स आ रहे हैं नए नए, वो सारे के सारे पेड आ रहे हैं और इतना कुछ उसमें मज़ा भी नहीं आता है गेम्स खेलने के अंदर। गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा जो एक तरीके से अच्छा नहीं लगता है, अगर मैं सीरियसली बोलूँ तो। जो भी हम देखो यार, मैं भी वीडियो बनाता हूँ क्लाउड गेमिंग इमुलेटर के ऊपर और मैं आपको बोलता हूँ कि यार गेमिंग एक्सपीरियंस इतना बेहतर मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा, वो सब कहने की बातें होती है और एक्चुअल की अगर बात करूँ तो इतना कुछ मज़ा आता नहीं है। और इसी को यहाँ पे सबसे बड़ा प्रूफ यही है, गूगल स्टैडिया जो है वो 18 जनवरी 2023 को पूरी तरह से बंद होने जा रहा है। अब आप सोच सकते हो यहाँ पे कि गूगल का कंपनी है ये, मतलब गूगल एक कंपनी है ना, तो उसकी ये जो इतनी बड़ी सर्विस थी क्लाउड गेमिंग की, जिसका उसने इतना ज़्यादा जो है वो उम्मीद लगाया था कि ये बहुत ज़्यादा फेमस होगा, यार उसको किसी ने यूज़ नहीं किया ज़्यादा करके, एक तरीके से फ्लॉप हो गया और यहाँ पे पूरी तरह से अब ये जनवरी 18 को बंद हो जाएगा। तो आप लोग इजीली सोच सकते हो क्लाउड गेमिंग का धीरे धीरे पूरा यहाँ पे ट्रेंड एक्चुअली में देखो ख़त्म तो हो ही चुका है, धीरे धीरे अब सारे लोग जो है यार गेम्स के रिलीज़ डेट के ऊपर ही फोकस कर रहे हैं, क्योंकि मज़ा आता नहीं है उसके अंदर खेलने के लिए कुछ, और वो पैसे लगा करके अगर आप लोग खेलोगे तो पैसे जा रहे हैं ना, तो वही बात आ जाती है यहाँ पे। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें अभी धीरे धीरे डाउन हो गई है। ओके, अब दोस्तों सिक्स न्यूज़ की बात करें यहाँ पे, तो ये निकल कर के आ रहे हैं डिवीजन रिसर्जेंस मोबाइल की न्यूज़। मैं आपको क्लियर बता दूं दोस्तों, अक्टूबर या फिर नवंबर में इसका न्यू बीटा वर्जन आपको देखने के लिए कंफर्म मिलने वाला है इसके डेवलपर्स की तरफ से, जिसका नाम है यूबीसॉफ्ट। और ऑलरेडी इनका जो दूसरा गेम है जिसका नाम है रेनबो सिक्स मोबाइल, अब उसका बीटा वर्जन ज़्यादा दिन तक के चलने वाला नहीं है, मैं आपको क्लियर बता दूं। हालांकि डेट अभी तक के उन्होंने बताई नहीं है कि कौन सी तारीख को ख़त्म होगा बीटा, लेकिन जल्द से जल्द होने वाला है ख़त्म।
क्लियर मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद में ये वाला गेम आपको डिवीजन रिसर्जेंस जिसका नाम है वो देखने के लिए ऑफिशियली मिलेगा। कौन सी कंट्री के लिए देखने के लिए मिलता है, कहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा, कौन सा वीपीएन लगाना पड़ेगा, वो जब गेम रिलीज़ हो जाएगा तो मैं आपके लिए पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल बनाऊंगा। ओके, रेनबो सिक्स मोबाइल को तो सिंपली आप लोग जो है वो डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर पर जाकर के। हालांकि बहुत से लोगों को जो है वो प्री रजिस्टर ही दिखाता है, क्योंकि वो इन्विटेशन कोड अगर आपको मिलेगा तो ही आप लोग उसको डाउनलोड कर पाओगे, लेकिन टेंशन वाली कोई बात नहीं है, थर्ड पार्टी से जाकर के आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो और फिर उसके बाद में आप लोग जो है वो इन्विटेशन कोड वगैरह लगा करके और फिर अपना जो गेम है वो एंजॉय कर सकते हो। देखो इन्विटेशन कोड भी मिल ही जाता है क्योंकि इंडिया के लिए गेम आया हुआ है और ये एक तरीके से क्लोज बीटा ही है, लेकिन कई सारे प्लेयर्स को खेलने के लिए दिया गया। तो ये बात है यहाँ पे, तो इस वजह से मैंने दोनों ही गेम्स की न्यूज़ आपको इस वीडियो के अंदर क्लियरली बता दिया। अब अगली न्यूज़ की बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो वो है वैलोरेंट मोबाइल की न्यूज़। देखो इसका भी प्राइवेट बीटा टेस्टिंग ऑलरेडी जो है वो स्टार्ट हो चुका है, प्रीवियस मंथ से ही स्टार्ट हो गया था एंडिंग के अंदर, और अभी सिर्फ और सिर्फ कुछ ही लोगों को ये खेलने के लिए दिया गया। अगर आपको खेलना है तो यार आपका अभी जो है बैड लक है, आप इस गेम को नहीं खेल सकते क्योंकि आपको वो अपना जो है वो इन्विटेशन कोड डेवलपर्स नहीं देंगे। तो जो भी लोग यूट्यूब के ऊपर वीडियो बना रहे हैं भाई इसको ऐसा डाउनलोड कर लो, ये कर लो, वो कर लो, यार कुछ भी होने वाला नहीं है, क्लियर मैं आपको बता रहा हूँ। जब तक के गेम का close beta version officially countries के लिए और सारे प्लेयर्स के लिए रिलीज नहीं हो जाता तब तक के आपको गेम खेलने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसा रेनबो सिक्स मोबाइल का बीटा वर्जन आया हुआ है ना कि भाई बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर, मतलब सेवन कंट्रीज़ के अंदर वो आया हुआ है और सारी मतलब ऑलमोस्ट सारी प्लेयर्स को जो है वो इनविटेशन कोड दिया जा रहा है खेलने के लिए गेम को। वैसा अगर बीटा वर्जन आएगा तो ही जो है वो यहाँ पे आपको वैलोरेंट मोबाइल भी खेलने के लिए मिलेगा। तो वो वाले बीटा वर्जन का आप लोग इंतज़ार करो, वो जल्द से जल्द आपको जो है वो देखने के लिए 2022 के एंड में या फिर 2023 में मिलेगा, ठीक है। अब अगले न्यूज़ की बात करूँ यहाँ पे तो कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरजोन के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन बताता हूँ मैं कि देखो मैं आपको एक बात एक ही वर्ड में क्लियर बताऊँगा और वो ये है कि ये जो गेम है इसका बीटा वर्जन भी और ग्लोबल वर्जन भी आपको 2023 में देखने के लिए मिलेगा। मेरे को कुछ कमेंट भी देखने के लिए भी मिले थे प्रीवियस वीडियोस के ऊपर, जिसमें लोगों ने बोला था कि जो है कॉड वॉरजोन की न्यूज़ बताओ, और वैलोरेंट का तो मैंने आपको बता ही दिया। तो कॉड वॉरजोन का भी सेम सिनेरियो है, वो 2023 से पहले रिलीज़ होने वाला नहीं है क्योंकि जो उनका इवेंट था 15 सितंबर को COD नेक्स्ट, उसके अंदर उसके डेवलपर ने क्लियर जो है वो डिक्लेयर कर दिया है कि वो 2023 से पहले रिलीज़ होने वाला नहीं है, ठीक है। उसके छोटे मोटे जो है वो अपडेट्स आ रहे हैं अपने ट्विटर के ऊपर और उसके डेवलपर्स जो है वो अंडर डेवलपमेंट जो वो गेम चल रहा है उसके ऊपर जो है वो अपडेट्स अपने को दे रहे हैं, लेकिन उससे गेम का रिलीज़ होने का कोई भी कनेक्शन नहीं है। वो जनवरी के बाद में ही आपको देखने के लिए मिलेगा। फर्स्ट हाफ 2023 के अंदर उसके बीटा वर्जन आपको खेलने के लिए मिलेंगे, इतना तो मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूँ। और उसके बाद में ग्लोबल वर्जन आपको देखने के लिए फिर मिलेगा, ठीक है। तो ये 2023 के अंदर भी ये गेम आएगा।
अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे अगले गेम की, जिसका नाम है कार एक्स स्ट्रीट एंड्रॉयड गेम। देखो मेरे से कई लोग पूछते हैं कि कार एक्स स्ट्रीट कब रिलीज़ होगा, तो देखो इस पर से मैं वीडियो इस इन गेम के ऊपर नहीं बनाता हूँ, क्योंकि इसके जो डेवलपर्स है वो कोई अपडेट देते नहीं है। कार एक्स स्ट्रीट के हो जाने दो या फिर कोई दूसरे डेवलपर हो जाने दो, वो अपडेट नहीं देते। सीधा सीधा यहाँ पे जब गेम रिलीज़ होने वाला रहता है तभी वो अपडेट अपने को देते। तो इस वजह से अभी इनका जो रिसेंट अपडेट निकल करके आया था उसमें उन्होंने सीधा बताया हुआ है कि हम आपको जल्द से जल्द जो है वो देंगे गेम बना करके। स्क्रीनशॉट के ऊपर भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो और उन्होंने कमिंग सून लिखा हुआ है वहाँ पे, तो आप लोग खुद समझ जाओ अभी कि अक्टूबर के अंदर तो ये गेम आपको देखने के लिए मिलने ही वाला है मोबाइल के लिए, और ऑफिशियली वो डिक्लेयर हो चुका है। और पीसी के लिए भी ये गेम जो है आपको दिसंबर के अंदर देखने के लिए मिलने वाला है। तो दोनों के लिए रिलीज डेट ऑलरेडी कंफर्म है, इसकी वजह से वीडियो नहीं आ रहे हैं इस गेम के ऊपर। आपको ऑलरेडी पता ही है, बहुत सारे लोगों को पता ही है। अब चंद लोगों को यहाँ पे पता नहीं होता तो यार फिर उसके लिए वीडियो थोड़ी ना बनेगा, है कि नहीं? सीधी सी बात है, क्योंकि व्यूज़ ज़्यादा करके फिर आएंगे नहीं तो वो मेहनत जो है वो बेकार हो जाती है। तो इस वजह से ये भी प्रॉब्लम होता है, तो इस वजह से वीडियो नहीं आते उसके ऊपर। हालांकि मैंने गेमिंग न्यूज़ में अभी आपको आज बता दिया मोबाइल के लिए अक्टूबर में आ रहा है और पीसी के लिए दिसंबर में आ जाएगा, ठीक है। अब अगली न्यूज़ की बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो देखो ये न्यूज़ जो है ना बहुत ज़्यादा कमाल की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप लोगों के लिए। और वो न्यूज़ ये है कि ट्रेलर रिलीज़ जब गेम का होता है तो उसके ऑलमोस्ट 1 या 3 मंथ्स के बाद में आपको गेम देखने के लिए मिलता है। अभी एक एग्जांपल लगा करके मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे। अभी देखो जैसा कि नीड फॉर स्पीड अनबाउंड है, उसका ट्रेलर कब आया? अभी 3 दिन पहले रिलीज़ हुआ, ठीक है। गेम कब रिलीज़ होने वाला है? दिसंबर में। तो कितने महीने हो गए? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 3 महीने हो गए ना। और दूसरा भी एग्जांपल ले लो आप लोग, जो कि है GTA Trilogy का, वो कब अनाउंसमेंट हुआ था उसका? अक्टूबर 2021 के अंदर। और गेम कब आया? नवंबर के अंदर आया। तो एक महीने का गैप वहाँ पे हुआ। तो यही दोस्तों सेम सिनेरियो होता है। अब कई सारे लोग ये इंतज़ार कर रहे हैं यार कि 21 अक्टूबर को जो है वो GTA 6 का ट्रेलर आ जाएगा और जो है यहाँ पे रॉकस्टार गेम्स उसकी रिलीज डेट अनाउंस कर देगा। यार अगर 21 अक्टूबर को GTA 6 का ट्रेलर आएगा तो GTA 6 आपको पता है कब रिलीज़ होगा? जनवरी या फिर फरवरी के अंदर 2023 में वो रिलीज़ हो जाना चाहिए GTA 6। लेकिन GTA 6 तो रिलीज़ होने वाला है नहीं जनवरी के अंदर, तो फिर आप लोग ट्रेलर की कहाँ से उम्मीद कर रहे हो? ट्रेलर और टीसर आपको 21 अक्टूबर को GTA 6 का देखने के लिए बिल्कुल भी मिलेगा नहीं। मैंने आपको एग्जांपल भी बता दिया दोनों गेम्स के, GTA Trilogy का भी और NFS Unbound का भी। यही सेम सिनेरियो हर डेवलपर जो है वो यहाँ पे करते।
देखो ट्रेलर और टीसर, टीसर ट्रेलर पकड़ लो, ये जो दोनों चीज़ें होती हैं ना, तभी जो है वो डेवलपर कोई भी जो है वो रिलीज़ तभी करते हैं जब वो गेम पूरी तरह से डेवलप्ड हो चुका होता है और फुल एंड फाइनल उसकी रिलीज़ डेट भी डेवलपर ऑलरेडी जो है वो फिक्स कर चुके रहते हैं, तब वो लोग टीसर ट्रेलर रिलीज़ करते हैं ताकि उस गेम का जो है वो हाइप क्रिएट हो, फैंस जो है उस ट्रेलर को देखें और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ में इस गेम को खेलने के लिए रेडी हो जाए। यार जब गेम बना हुआ ही नहीं है, GTA 6 अभी तक तो बना ही नहीं है पूरी तरह से, अर्ली स्टेज के उसके गेम प्ले जो है वो लीक हुए थे, तो यार जब गेम बना ही नहीं तो फिर वो ट्रेलर कहाँ से रिलीज़ कर देंगे। तो इस वजह से 21 अक्टूबर को ट्रेलर टीजर बिल्कुल भी रिलीज़ होने वाला नहीं। हाँ, छोटा मोटा अनाउंसमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा कुछ उसके अपडेट वगैरह का, वो अलग बात है, लेकिन टीजर ट्रेलर नहीं आएगा। मैंने आपको क्लियर प्रूफ के साथ में एग्जाम्पल दे करके समझा दिया, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों अगले गेम की जो कि है GTA 4 mobile edition. तो देखो दोस्तों, मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर ही बताया इस वीडियो के कि बुली 2 का जो है यहाँ पे अब ऑफिशियल, देखो एक तरीके से तो हम लोग समझ ही सकते हैं न्यूज़ है ये, जो कि टेस्ट 2 की तरफ से आ गई है। काफ़ी ज़्यादा रेप्यूटेड मेंबर है ये पूरे GTA कम्युनिटी के, और जब रेप्यूटेड कम्युनिटी की तरफ से अगर ये न्यूज़ आ रही है तो फिर तो यार ये सच्ची होगी ऑलमोस्ट 99%। उसमें 1% जो है यहाँ पे कुछ चेंजेस अगर होते हैं तो वो यार फिर अपनी किस्मत है आप सभी लोगों की कि GTA 4 अगर आपको मिला तो बहुत अच्छी बात है। अगर बुली 2 आया तो GTA 4 को पूरी तरह से आप लोग भूल जाना, क्योंकि वो फिर आएगा ही नहीं, और अगर आएगा भी तो बहुत ही ज़्यादा टाइम उसको फिर लगेगा, ऑलमोस्ट 10 ईयर्स, ठीक है। तो ये बात है यहाँ पे। तो एक तरीके से देखो GTA 4 लवर्स के लिए तो बहुत ज़्यादा बैड न्यूज़ है, लेकिन हाँ बुली वालों के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो गुड न्यूज़ है, क्योंकि ग्रीन सिग्नल टेस्ट 2 की तरफ से निकल करके आया हुआ है। और GTA 4 mobile की अगर मैं रिलीज़ डेट की बात करूँ तो वो तो यार बिल्कुल तरीके से कंफर्म है ही नहीं, और उसके चांसेस भी नहीं है अभी कंफर्म होने के ऑलमोस्ट GTA 6 के रिलीज़ हो जाने तक के। तो इस वजह से अभी आप लोग थोड़ा सा जो है वो GTA 4 को साइड में रखो और बाकी जो गेम्स आ रहे हैं उनको एंजॉय करो, इतना ही जो है वो मैं बोल सकता हूँ। बाकी तो यार आपकी मर्ज़ी है, आप लोग को जो है वो जो भी न्यूज़ आ रही है वो तो यार सहन करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब बात करें दोस्तों अपने सेकंड लास्ट गेम की जो है Gangstar New York mobile game. तो Gangstar New York की मेरे पास में कोई न्यूज़ नहीं है, पहले जो न्यूज़ चल रही थी वही न्यूज़ है। आप लोग मेरे से पूछ रहे थे यार कुछ अपडेट हुआ क्या, कुछ न्यूज़ आई क्या, तो नहीं यार कोई भी न्यूज़ नहीं आई, कोई भी अपडेट निकल करके गेम लॉफ्ट की तरफ से आया नहीं है। जब भी आएगा मैं आपको सेपरेट वीडियो बना करके बता दूंगा, ठीक है। अब बात करेंगे लास्ट गेम की जिसका नाम है GTA Trilogy Mobile। तो हाँ, इसको लेकर के एक न्यूज़ निकल करके आई है जिसका स्क्रीनशॉट आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। हालांकि ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, ये बस एक अर्ली जो स्टेज का ये गेम था उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे निकल करके आया है, और ये ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है मतलब GTA Trilogy का, ठीक है।
बस यही न्यूज़ निकल करके आई है GTA Trilogy Mobile को लेकर के, बाकी दूसरी कोई भी न्यूज़ यहाँ पे नहीं है। रिलीज डेट ऑलरेडी उसकी कंफर्म है, मार्च 2023 के अंदर वो रिलीज़ हो जाएगा। और टेक टू की तरफ से जो अभी इवेंट होने वाला है नवंबर के अंदर, उसके अंदर आपको एग्जैक्ट जो तारीख है वो भी पता चली जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये था अपना आज का वीडियो, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोग को बताया हर एक गेम की जिसकी भी न्यूज़ निकल करके यहाँ पे आई थी। बाकी के जितने भी गेम्स है अभी उनका कोई न्यूज़, कोई अनाउंसमेंट निकल करके नहीं आया हुआ है। क्लियर आप लोगों को यहाँ पे अब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वीडियो यार आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा, तो वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट्स कर दो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से प्रेस कर दे। चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। Till and bye bye and bye friends.